टॉप फाइव में नंबर तीन पर है। इससे पता चलता है कि इंडियन ऑडियंस अभी भी वाकई में उन शो को देखना चाहती है जहां से उनकी जड़ें जुड़ी हुई है। क्या Pandya Store को डरने की जरूरत है? क्या Dhruv Tara प्रॉब्लम में है? और क्या Yeh Rishta Kya Kehlata है के ऊपर परीक्षा के बादल मंडरा रहे हैं? नाउ नंबर टू पर कम्स द सरप्राइज और टॉप फाइव में इतना आगे बढ़ जाएगा। सो गाइस, आ चुका है TRP चार्ट और आज का मुद्दा इस स्टोरी का वो है जो आप सब लोग सुनना चाहते हैं। क्या Pandya Store को डरने की जरूरत है? क्या Dhruv Tara प्रॉब्लम में है? और क्या Yeh Rishta Kya Kehlata है के ऊपर परीक्षा के बादल मंडरा रहे हैं? अब ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूं, वो इसलिए बिकॉज आप में से कई सारे फैंस, कई सारे व्यूअर्स मुझे ये पूछ रहे थे कि इस बार की TRP जो आई है उसमें जो फेरबदल हुआ है उससे क्या फर्क पड़ सकता है। So we are going to discuss that thing in this video. अगर आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो please do me a favour, subscribe Star Station TV. It will be a huge favour for me. Thank you so much. So start करते हैं। नंबर वन जो शो है इस वक्त, यानी कि पिछले हफ्ते TRP में, वो नो डाउट Anupama है। लेकिन यहां पर सरप्राइज की बात यह है कि Anupama अकेला नहीं, Anupama के साथ जो शो है वो है द वन एंड ओनली Ghum Hai Kisi ke pyar mein. ये बात अब तय हो चुकी है कि शो अगर अच्छा है और लंबे वक्त तक नंबर वन पर बना हुआ है, इसका मतलब ये नहीं कि उसको दूसरा शो टक्कर नहीं दे सकता। Ghum Hai Kisi ke pyar mein 2.0 वाकई में लोग उसे पसंद कर रहे हैं, इसमें कोई दो राय नहीं है और दोनों शोज एक ही चैनल पर आते हैं। लेकिन ये कितना बड़ा इत्तेफाक है कि दोनों शोज सेम चैनल के एक ही जगह पर एक साथ नंबर वन पर बने हुए हैं। 2.3 की TRP है दोनों की। नाउ नंबर टू पर comes the surprise, it's Jhanak. Jhanak जो है वो नंबर टू पर आ चुका है। इसका मतलब साफ है कि नंबर टू पर Yeh Rishta Kya Kehlata नहीं है। ओके, अब ये बात मैं आपको बता दूं कि मैं बोल रहा था ना कि Yeh Rishta Kya Kehlata है कि परीक्षा का समय है, exam test time, I think it's there because Yeh Rishta Kya Kehlata है इससे पहले ऑब्वियसली झनक शुरू होने के पहले से भी नंबर टॉप फाइव में रहता था, लेकिन झनक एक अंडरडॉग था। झनक जब शुरू हुआ तब किसी को उम्मीद नहीं थी कि झनक इस तरीके से रेस पकड़ेगा और टॉप फाइव में इतना आगे बढ़ जाएगा, इतना आगे कि आज झनक ने कुछ ही महीनों में Yeh Rishta Kya Kehlata है जैसे शो को अपने से नीचे लाकर रख दिया है TRP वाइज। सो झनक की जो TRP है इस वीक की वो है 2.1 एंड Yeh Rishta Kya Kehlata है कि TRP है 1.9। यस, लेकिन यहां पर एक और टेंशन की बात जो मैं आपको बोल रहा था, जो टेस्ट वाली बात थी, वो मैं क्यों बोल रहा था ये भी आपको बताता हूं। You will be surprised, कि 2.1 और 1.9 के अंदर ज्यादा डिफरेंस नहीं है, यानी कि Yeh Rishta Kya Kehlata है का जो लीप आया है, जो अभी आपको पता ही होगा अरमान एंड रूही वाला, उसके बाद लोग ये सोच रहे थे आधे लोग कि यार नए अरमान और रूही को कौन देखेगा, और आधे लोग सोच रहे थे कि नए अरमान रूही को ऑब्वियसली हम देखेंगे। तो ये वो चेंजिंग पीरियड था जो इनके लिए एक बहुत ही बड़ा परीक्षा का एक you know test का टाइम था। I think Yeh Rishta Kya Kehlata है ने वो टेस्ट कहीं ना कहीं पास कर लिया है, क्योंकि लीप के बाद पुराने जो एक्टर्स थे जो कि अरमान और रूही प्ले कर रहे थे उनकी फैन फॉलोइंग ऑब्वियसली उनके साथ होगी, लेकिन जो नए किरदार आए हैं रोहित पुरोहित जिसे निभा रहे हैं और गर्विता, इन दोनों के आने के बाद सबकी निगाहें थी कि एक बार शायद Yeh Rishta Kya Kehlata है नीचे गिर जाए, लेकिन इतना भी ज्यादा नीचे नहीं गिरा TRP में जितना कि हेटर्स उम्मीद कर रहे थे। छोटे मोटे फर्क चलते हैं, लेकिन the good thing is, the good point is कि 1.9 और 2.1 के अंदर ज्यादा डिफरेंस नहीं है। डिफरेंस है लेकिन ज्यादा नहीं है। अगर इस हफ्ते पूरा मेकर जोर लगा देते हैं और व्यूअर्स, फैंस, आप लोग भी जोर लगा देते हैं तो I am sure झनक तो रहेगा ही रहेगा, बट Yeh Rishta Kya Kehlata है भी जल्दी और प्रगति करेगा, एक और ऊंचे पायदान पर जा सकता है। Now comes the surprise और वो है नंबर 3। कलर्स टीवी का शो शिव शक्ति, तप त्याग और तांडव है नंबर 3 के ऊपर। इसकी TRP है 1.6। माय गॉड, आज की तारीख में इतना कमाल का जो हमारा you know देवी देवताओं के ऊपर बना शो है, माइथोलॉजिकल शो भी है, ये टॉप 5 में नंबर 3 पर है। इससे पता चलता है कि इंडियन ऑडियंस अभी भी वाकई में उन शो को देखना चाहती है जहां से उनकी जड़ें जुड़ी हुई है। तो देखते रहिए, I am sure ये शो और भी अच्छा हो सकता है। Now comes the next surprise. Number 4 के ऊपर एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि 4 शोज हैं। यस, 1.5 की TRP के साथ 4 शोज नंबर 4 की पोजीशन पे है। I tell you, Imlie, Pandya Store, उड़ने की आशा एंड सरप्राइजिंगली मंगल लक्ष्मी, ये चारों शोज टॉप 4 में है 1.5 की TRP के साथ। मंगल लक्ष्मी जो अभी 14 दिन पहले शायद रिलीज हुआ है, उसके आने के बाद उस शो की TRP 1.5 है। यानी कि ये बात साफ है कि लोग हमारी जो पुरानी संध्या बींदनी है उनको भूले नहीं है। वो वेट कर रहे थे कि, कि कब दीपिका वापस टीवी पे आए, और टीवी पर आते ही देखिए आप लोगों ने इतना प्यार दिया और वो शो इतने कम वक्त में टॉप 5 में आ चुका है। यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट बात है Pandya Store के फैंस के लिए, वो ये 1.5 की TRP है गाइस। 1.5 की TRP के बाद आपको लगता है कि क्या मेकर्स और चैनल्स ये गलती करेंगे कि उस शो का टाइम स्लॉट चेंज कर दें नए शो के लिए, जिससे अभी किसी को पता नहीं कोई उम्मीद है या नहीं। I am sure अच्छा शो होगा, बट अभी तक उसने वो रेस में उतरा नहीं।
अगर ऐसा होता है तो वाकई में एक बहुत ही बड़ा ब्रेव डिसीजन होगा मेकर्स के साथ, but at the same time I don't think so they should do it, but if they do it it's totally up to them. Now comes number 5, और यहां पर भी दो शोज हैं, तेरी मेरी डोरियां और डोरी। वाह, ये जो डोरी शब्द है ना, ये नंबर 5 से चिपक गया है और ऐसी डोरी लगाई है कि छूट नहीं रहा है। तेरी मेरी डोरियां और डोरी दोनों ही नंबर 5 पर हैं 1.4 की टीआरपी के साथ। तेरी मेरी डोरियां में लीप हुआ है, अ, अंगद साहिबा अलग अलग हुए, फिर वापस एक होने का सब, सब, सब ड्रामा सब कुछ चालू है। That is a good thing. But Dori जो कि एक प्यारी सी क्यूट सी बच्ची की कहानी है जिसके अंदर उसका जज्बा दिखाया जा रहा है, डोरी और उसके पिता का, ये शो सबको पसंद आ रहा है, which is a great thing. So मैंने आपको बता दिया। अब Dhruv Tara के फैंस के लिए मैं बताने जा रहा हूं कि उन्हें चिंता करनी चाहिए या नहीं। देखो, पिछले वीक भी 0.5 की टीआरपी थी, इस वीक भी 0.5 की टीआरपी है आईपीएल चलने के दौरान। अब मैंने आपको पहले एक वीडियो में बताया था कि आईपीएल के बाद शायद शो के ऊपर कोई डिसीजन ले। मैं आपको वही बोल रहा हूँ, आई होप ये शो टिका रहे, कहीं ना जाए। लेकिन एक और नए शो का प्रोमो आउट हुआ है, वो शो हू नोज इस शो को रिप्लेस कर दे। लेकिन फिलहाल आपको ये भी बता दूं कि सब टीवी के ऊपर सबसे लोएस्ट टीआरपी Dhruv Tara की नहीं है, वो बाकी दूसरे शोज की भी है। तो अगर चैनल चाहे तो Dhruv Tara को ना छोड़कर किसी और ऐसे शो को शायद ऑफर कर दे जो कि इस वक्त इतना अच्छा परफॉर्म नहीं कर रहा है। सो, ये चीज आप तक मुझे पहुंचानी थी टीआरपी, जो Yeh Rishta के फैंस, जो बाकी सारे शोज के फैंस मुझे पूछ रहे थे, आई होप आप तक ये खबर पहुंच गई है। अगर किसी को बुरा लगा हो तो आई एम सो सॉरी, और अगर अच्छा लगा हो तो please share, subscribe and like this video and do subscribe to Star Station TV. Take care.